हेलो एवरीवन, यशवंत ने क्वेश्चन किया है जिस पे ये वीडियो मैंने बनाया है। यशवंत का क्वेश्चन है कि ब्रूनर ग्लैंड्स और Crypts of Leiberkuhn क्या हैं। तो देखो यशवंत, सबसे पहले जो एलिमेंट्री कैनाल का हिस्टोलॉजी है उसको देख लेते हैं। एलिमेंट्री कैनाल हमें पता है कि ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है, और अगर इस ट्यूब को हम कट करके साइड से देखेंगे तो जैसे किसी पाइप को कट करके देखते हैं तो कुछ वैसा व्यू दिखाई देगा। तो जैसे पाइप के अंदर जो स्पेस होता है जहाँ से पानी बहता है, तो इसी तरह से समझ लो एलिमेंट्री कैनाल के अंदर भी स्पेस होता है जहाँ से क्या होता है, फूड ट्रेवल करता है। अब डायग्राम जैसा कि देख रहे हो एनसीईआरटी से मैंने लिया है, इसमें जो ये जो ट्यूब है, ये जो एलिमेंट्री कैनाल है, इसका जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर है उसका नाम है सिरोसा। इसके बाद सिरोसा के बाद जो लेयर है उसको बोलते हैं मस्कुलेरिस, और मस्कुलेरिस में देख सकते हो इनर सर्कुलर और आउटर, इनर सर्कुलर, अ, मसल्स हैं और आउटर लॉन्गिट्यूडनल मसल्स हैं। इसके बाद सब म्यूकोसा है और सबसे लास्ट में म्यूकोसा है। तो अभी हम इनके, अ, स्ट्रक्चर के बारे में ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो इतना तो समझ में आ गई बात कि जो सबसे इनर मोस्ट लेयर है वो क्या है, म्यूकोसा है। अब ये जो म्यूकोसा वाला लेयर है इसको थोड़ा सा दूसरे डायग्राम में देखते हैं। तो ये देखो, ये जो सेकंड डायग्राम है ये भी एनसीईआरटी से लिया है, और यहाँ तुम देख सकते हो कि जो म्यूकोसा में तुम्हें फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस दिख रहे थे वो यहाँ पे तुम्हें दिख रहे हैं। अब ये जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है इनके बीच में तुम्हें देखो यहाँ पे ये एक पिट या गड्ढा जैसे दिख रहा है। इस पिट को क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं crypts of Lieberkuhn. Lieberkuhn scientist हैं और जिनके नाम पे ये Crypts of Leiberkuhn हम बोलते हैं। इसी तरह से अब बात करते हैं ब्रूनर ग्लैंड की। तो देखो जो ब्रूनर ग्लैंड है ये क्रिप्ट्स ऑफ जो लीबरकुन है वो क्या था, वो तो एक पिट है, पिट यानी कि गड्ढा। लेकिन जो ब्रूनर ग्लैंड है ये कोई गड्ढा नहीं है, ये क्या है, ये ग्रुप ऑफ सेल्स है जो कुछ सिक्रीट करेगी। तो दोनों में डिफरेंस देखो, लीबरकुन की जो बात हम कर रहे हैं वो क्या है, वो एक एरिया है, है ना। लेकिन जो ब्रूनर ग्लैंड है वो कोई एरिया नहीं है, वो सेल्स को हम बोल रहे हैं, group of cells which secrete something. अब एक एक करके बात करते हैं, पहले लीबरकुन की बात करते हैं। तो देखो जो Crypts of Leiberkuhn है, इसको ये इसका लोकेशन कहाँ है पहले ये देखिए। तो ये तीसरा डायग्राम देख रहे हो, इसमें देख सकते हो कि जो म्यूकोसा वाली जो लेयर है, म्यूकोसा वाली लेयर में डिओडिनम और जिजुनम इलियम, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन की बात चल रही है। स्मॉल इंटेस्टाइन में जो विली होंगे, विली के बीच में जो गैप होगा, उस गैप को बोलेंगे Crypts of Leiberkuhn. इसका मतलब क्या हुआ कि आपसे अगर कोई पूछेगा कि Leiberkuhn, Crypts of Leiberkuhn कहाँ लोकेटेड है, तो आपको क्या बोलना है, आपको बताना है स्मॉल इंटेस्टाइन में। ठीक, अब ये जो Leiberkuhn है, इनमें जो ये गड्ढा है, इस गड्ढे में जो सेल्स होती हैं, जो ये सेल्स होती हैं, ये मटेरियल सिक्रीट करती हैं। और यहाँ काफ़ी सारी सेल्स होती हैं, जैसे एक पैनथ सेल होती है, ये ये मटेरियल सिक्रीट करती है। इसी तरह से दूसरी भी काफ़ी सारी सेल्स होती हैं। इन सब का जो कलेक्टिव मटेरियल होता है उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं इंटेस्टिनल जूस। और इंटेस्टिनल जूस का फंक्शन आप जानते ही हैं। अब बात करते हैं ब्रूनर ग्लैंड के बारे में। तो ब्रूनर ग्लैंड आप इसी डायग्राम में देखो, ब्रूनर ग्लैंड कहाँ लोकेटेड है। ये अब ट्यूब आपको दिखाई दे रही है और ये सेल्स दिखाई दे रही हैं। ये किस किस क्रॉस सेक्शन, किस वाले सेक्शन में आ रहा है, ये डिओडनम वाले सेक्शन में आ रहा है। ठीक, तो जो ब्रूनर ग्लैंड है ये एक कंपाउंड ट्यूबुलर ग्लैंड है, कंपाउंड ट्यूबुलर ग्लैंड है। और ये कहाँ लोकेटेड है, डिओडिनम वाले पोर्शन में लोकेटेड है। और इसका मेन फंक्शन क्या है ये देख लेते हैं। तो जो ब्रूनर ग्लैंड है उससे जो मटेरियल सिक्रीट होता है वो एल्कलाइन होता है। ब्रूनर ग्लैंड से जो मटेरियल सिक्रीट होता है वो कैसा है, एल्कलाइन है। और इसका फंक्शन क्या है, तो इसका एक फंक्शन तो ये है कि जो फूड अभी स्टमक से आया है उसको हम क्या बोलते हैं, काइम बोलते हैं। तो जो स्टमक से फूड आया है उसको प्रोटेक्ट करना है। दूसरा इसका फंक्शन क्या है, दूसरा इसका फंक्शन है कि एल्कलाइन मीडियम फूड को बना देना है। फूड का जो मीडियम है वो कैसा कर देना है, एल्कलाइन, जिससे क्या होगा, जिससे जो इंटेस्टिनल एंजाइम्स हैं वो एक्टिव हो जाएंगे। हमें पता है कि स्टमक में जो एंजाइम्स होते हैं उन उनको एक्टिव होने के लिए कैसा मीडियम चाहिए होता है, एसिडिक। लेकिन डिओडिनम में जो, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन में जो एंजाइम्स रिलीज होते हैं उनको एक्टिव होने के लिए मीडियम कैसा चाहिए होता है, एल्कलाइन। और इसका तीसरा फंक्शन है कि ये इंटेस्टिनल वॉल्स को लुब्रिकेट कर देती है, जिससे कि फूड आसानी से फ्लो कर सके। तो ये बात हो गई ब्रूनर ग्लैंड और Crypts of Leiberkuhn की।